Adani Wilmar share में अगर पोजीशन बनाने की सोच रहे हैं या फिर ऑलरेडी पोजीशन बना रखा है, इन्वेस्टेड हैं वो लोग भी, सभी लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाने वाला है। क्यों? क्योंकि इस वीडियो में हम लोग क्लियर समझेंगे कि अभी जैसा कि हाल ही में जो सुप्रीम कोर्ट का जो अनाउंसमेंट हुआ था, उस वजह से मार्केट में एक बूम बैक यहाँ पे तेज़ी देखने को मिली थी। जितने भी यहाँ पे स्टॉक अडानी के गिरे हुए थे, जो सबसे ज़्यादा लोअर पॉइंट पे थे, जैसे Adani Wilmar हो गया, अडानी आपका टोटल गैस हो गया, इन सभी में जो है अपर लेवल का एक बाइंग ग्रोथ देखने को मिला। तो इससे क्या हो रहा है, अब लोग जो थोड़ा एक्टिव हो रहे हैं, है ना। लेकिन मेरा ये कहना है दोस्तों, एक्टिव तो होइए बट यहाँ पे ट्रैप मत होइएगा। अब ट्रैप ना होने का क्या मीन्स है मैं बताता हूँ आपको टेक्निकल्स एनालिसिस के थ्रू। क्योंकि देखिए न्यूज़ बेसिस पे मार्केट हो सकता है एक दिन ऊपर चला जाए, दो दिन ऊपर चला जाए, लेकिन टेक्निकल्स अगर कह देगा कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, अगर आप यहाँ पे बाई कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप तो ट्रैप होंगे, क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस कह रहा है और मार्केट तो टेक्निकल्स को ही फॉलो करती है, यानी कि मार्केट पास्ट बिहेवियर को फॉलो करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होगा, न्यूज़ बेसिस पे हो सकता है मार्केट एक बार दो बार बाउंस बैक कर जाए, बट टेक्निकल्स इंपॉर्टेंट होता है, ये आपको मानना ही होगा दोस्तों। अब मैं आपको चलिए दिखाता हूँ चार्ट पैटर्न पे क्या यहाँ पे सिनेरियो बनता हुआ दिख रहा है। हाँ, और एक चीज़ और, अडानी के सी एक ऐसा शेयर बताऊंगा जिसमें कि अच्छा ग्रोथ अपॉर्चुनिटी देखने को इन इन फ्यूचर अभी देखने को मिल सकती है, ठीक है। वो कैसा है, कौन सा स्टॉक है, सारा चीज़ वो भी बताऊंगा इसी वीडियो में, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए हम लोग चलते हैं टेक्निकल एनालिसिस। देखिए हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे चार्ट पे। अब यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम है, लॉन्ग टाइम फ्रेम पे हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, जो कि आपको यहाँ पे फॉलो करना ही चाहिए, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज, ये ब्लैक वाला जो देख रहे हैं लाइन, तो ये टू हंड्रेड मूविंग एवरेज है। अब अगर आप देखेंगे गौर से तो यहाँ पे देखिए, जब अपर लेवल पे था, सात सौ के लेवल पे था, जैसे ही इसका ब्रेकडाउन किया, फिर रिटेस्ट किया, फिर कंटिन्यूस लगातार यहाँ पे नीचे पैनिक सेलिंग यहाँ पे देखने को मिला। मार्केट चाह तो रहा है इस 200 मूविंग एवरेज को क्रॉस करना, बट जब तक इसके नीचे है ना तब तक कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बन ही नहीं सकती। अगर जब बनता भी है तो वो स्विंग के लिए बनेगा, यानी कि कुछ मोमेंटम ट्रेड होंगे यहाँ पे, आप लोग देख सकते हो। और अभी क्या देखने को मिला, देखिए मार्केट लगातार जो है अपने सपोर्ट को बार बार ब्रेक कर रहा है, जितना भी सपोर्ट बन रहा है ब्रेक कर रहा है। इसके मतलब क्या है, मार्केट में बायर्स जो एक्टिव नहीं है, सेलर्स का दबदबा ज़्यादा है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का जैसा ही न्यूज़ आया कि सुप्रीम कोर्ट ने हिंडनबर्ग के जो भी अगेंस्ट जो भी जो भी बातें थी वो उनको जो इग्नोर किया, तो उस वजह से यहाँ पे न्यूज़ बेसिस पे, ये क्या है, ये न्यूज़ बेसिस है, न्यूज़ बेसिस पे रिपोर्ट आया। तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट में एक उछाल आया था तेजी। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे अब क्या हो रहा है, मार्केट का ये जो मैंने रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ किया, ये तो मार्केट रेजिस्टेंस है। अब 200 मूविंग एवरेज के नीचे सारा यहाँ पे पॉइंट क्या निगेटिव बता रहा है कि मार्केट में जो है अभी बाइंग का सिनेरियो नहीं है। ये चीज़ आप फॉलो कर रहे हैं ना बात को। और एक और निगेटिव चीज़ देखिए, कंफर्मेशन क्या मिल रहा है कि बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं बन रही है। एक तो यहाँ पे देखिए शूटिंग स्टार बन चुका है लॉन्ग टाइम फ्रेम पे, ये भी हमें कंफर्मेशन दे रहा है कि मार्केट यहाँ से एटलीस्ट यहाँ से ऊपर तो नहीं जाएगी, है ना। हाँ, अगर जाती है 200 मूविंग एवरेज के ऊपर रहेगी तो ही हम कंसीडर करेंगे बाइंग की ओर। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ अडानी का कौन सा स्टॉक है जो कि एक अच्छे लेवल पे हमें देखने को मिल रही है। यहाँ से भी एक अच्छी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी स्टॉक्स में देखने को मिल सकती है इन फ्यूचर, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो 200 मूविंग एवरेज के ऊपर है। अब मैं दोस्तों एक चीज़ और आपको ब्रह्मास्त्र स्ट्रेटजी बता देता हूँ, इस चीज़ों को हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग कि जब भी कोई स्टॉक, मैं इस सबको इरेज कर देता हूँ, ठीक है। जब भी कोई स्टॉक 200 मूविंग एवरेज के ऊपर रहेगा तो ही आप उसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढिएगा, है ना। चाहे वो कितना भी अच्छा पैटर्न बना रहा हो, लेकिन अगर 200 मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा हो तो समझ जाइएगा वहाँ कहीं ना कहीं हम ट्रैप हो सकते हैं, है ना। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा। जैसे 200 मूविंग एवरेज की यहाँ पे क्रॉस ओवर किया, अब देखिए यहाँ से कंटिन्यूस क्या है, एक अप ट्रेंड में चल रहा है मार्केट, क्या चल रहा है, एक अप ट्रेंड में। तो बस इसी चीज़ को फॉलो करना है। अभी भी ये स्टॉक जो है 200 मूविंग एवरेज के ऊपर है, तो क्या अभी इसे कंसिडर कर सकते हैं? तो अभी आप कंसिडर कर सकते हैं बिल्कुल, बट यहाँ पे क्या है, रिस्क रिवॉर्ड अपने अनुसार आपको यहाँ पे मैनेज करना होगा, ठीक है। जहाँ पे भी लेंगे यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट करना होगा। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आप लोग को पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।